आज मैं बना रही हूँ हैदराबादी चाप। इस तरह से एक बार आप ज़रूर बना कर देखिए, ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो चलिए देखते हैं हम हैदराबादी चाप बनाने के लिए। मैंने लिया है 300 ग्राम सोया चाप। ये देखिए, इस तरह से आप स्टिक निकाल कर इसे इस तरह से काट लीजिए और इसे एक अलग बाउल में ट्रांसफ़र कर लीजिए। इसमें डाल रही हूँ मैं एक कटोरी फ्रेश दही। दही खट्टी नहीं होनी चाहिए, फ्रेश होनी चाहिए। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ नमक, एक चम्मच मैं नमक डाल रही हूँ। फिर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच मैं डाल रही हूँ काली मिर्च पाउडर। और इसे अच्छे से मिला लीजिए हाथों से। मिलाकर इसे मैरिनेट होने के लिए कम से कम हम 20 से 25 मिनट के लिए रख देंगे। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप कम देर के लिए भी रख सकते हैं, और टाइम है तो आप इसे 15 से 20 मिनट के लिए अच्छे से तरह से इसे मैरिनेट होने दीजिए। ये देखिए, इस तरह से अच्छे से मिला लीजिए इसे, ताकि सभी जो मसाले जो है इसके अंदर तक फ्लेवर आए इसमें। अब इसे रख देते हैं। अब एक कढ़ाई में करना है दो बड़े चम्मच सरसों का तेल गरम। इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच जीरा। जीरा को अच्छी तरह से आप चटकने दीजिए। इसके बाद मैं डाल रही हूँ आठ से दस लहसुन की कलियाँ और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक हमें फ्राई करना है। फिर मैं डाल रही हूँ इसमें आठ से दस काली मिर्च के दाने, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, ये देखिए। इसके बाद डाल रही हूँ मैं पाँच छोटी इलायची। अगर आपके पास छोटी इलायची ना हो तो आप बड़ी इलायची एक डाल दीजिए। इसके बाद मैं डाल रही हूँ दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज। प्याज को आप रफली काटिए, इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। फिर मैं डाल रही हूँ एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसे काट के डाल रही हूँ मैं। थोड़ा सा इसे सौटे करना है। ये देखिए, सौटे हो गया है। अब हमें इसे निकाल लेना है। फिर जो हमने मैरिनेटेड मैरिनेट करने के लिए चाप रखा था वो रख डाल देते हैं इसमें। अब एक एक करके इस तरह से सारे चाप आप इसमें डाल दीजिए और गैस की फ्लेम को है मीडियम टू स्लो रखिए। ये देखिए, इस तरह से डाल देना है। अब इसे मैं पाँच मिनट के लिए ढक रही हूँ और स्लो फ्लेम पे पकाना है इसे। पाँच मिनट बाद इसे पलट लीजिए। ये देखिए, इस तरह से जो है सारी परतें जो है इसकी अच्छी तरह से खुल जाएगी। इसका कलर चेंज होने तक पकाना है हमें। ये देखिए, कलर चेंज हो गया है। अब इसे निकाल लेते हैं अलग बर्तन में। अब बचे हुए तेल में मैं डाल रही हूँ दस से पंद्रह मैं काजू के दाने डाल रही हूँ और इसे थोड़ा सा कलर चेंज होने तक हमें फ्राई करना है इसे। अब इसे निकाल लीजिए। ये देखिए, सब मसालों को मैंने ठंडा कर लिया है, प्याज अदरक लहसुन को। अब काजू डाल दे रही हूँ इसमें मैं। साथ ही मैं डाल रही हूँ फ्रेश धनिया।
एक मुट्ठी धनिया डाल रही हूँ मैं, थोड़ा सा डाल रही हूँ मैं पुदीना। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के, आधा कप के करीब पानी डाल के इसका एक पेस्ट बना लीजिए। ये देखिए बना लिया मैंने। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करके डालिए एक तेज़ पत्ता, एक चम्मच जीरा। उसके बाद मैं डाल रही हूँ एक प्याज, पाँच मैं लौंग डाल रही हूँ। इसे थोड़ा सा फ्राई करना है हमें, बस इसका कलर चेंज होने तक। फिर डाल रही हूँ एक चम्मच गरम धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। इन सबको दो से तीन मिनट बस इसे चलाते हुए पका लीजिए। इसके बाद मैं डाल रही हूँ मसालों का जो हमने पेस्ट बनाया था वो डाल देते हैं इसमें और इसे स्लो फ्लेम पर पकाते हुए, चलाते हुए पकाना है। अब बाकी का जो मैरिनेशन हमारा दही वाला बचा हुआ था वो भी हम इसमें डाल देते हैं और इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। फिर ढककर इसका तेल अलग होने तक पकाना है हमें। ये देखिए मसालों से जो तेल जो है अलग हो गया है। अब इसमें डाल दीजिए चाप। इसे अच्छी तरह से मिलाइए दो से तीन मिनट के लिए। अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक गिलास पानी। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा पानी डाल सकते हैं, मुझे ग्रेवी बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए तो इसलिए मैं पानी कम डाल रही हूँ। ये देखिए इस तरह से इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए। इसके बाद मैं डाल रही हूँ दो स्लिट की हुई हरी मिर्च, साथ ही मैं डाल रही हूँ नमक। नमक याद रखिए हमने पहले भी डाला था मैरिनेशन में, तो इसलिए हमें थोड़ा कम नमक डालना है। मैं डाल रही हूँ एक चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इसे अच्छी तरह से मिला लीजिए और ढककर उबाल आने तक अच्छी तक अच्छी तरह से पकाना है। ये देखिए उबाल आ चुका है और हमारी हैदराबादी चाप की रेसिपी जो है सब्जी वो रेडी है। अगर आपको वीडियो पसंद।